कहीं ना कहीं आपको लगा था कि इतना बड़ा स्टार बन जाएगा और रहेगा इतने सालों?
तो मुझे ये लगा ये हंड्रेड परसेंट बन जाएगा स्टार और अगर अगर इसको कोई नुकसान भी पहुंचा सकता है तो ये खुद ही।
सलमान खान को कौन पहुंचा सकता है नुकसान? पिता salim khan ने लिया ये नाम। सलमान खान बॉलीवुड के दिग्गज सितारों में शामिल है, जिनकी फिल्म चाहे हिट हो या फ्लॉप, फैंस के बीच उनकी पॉपुलैरिटी कभी भी कम नहीं होती। वही फैंस ही नहीं, सेलेब्स भी उनके एक झलक पाने के लिए दीवाने हैं। हालांकि उसके चलते इन्हें कई बार जान से मारने की धमकियां भी मिल चुकी है, जिससे वो डरते नहीं है। इसी बीच भाईजान के पिता और लेखक salim khan का एक video viral हो रहा है, जिसमें वो एक्टर अरबाज खान के साथ उनके बात करते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं सलमान खान को कौन नुकसान पहुंचा सकता है, इसे लेकर भी बात कर रहे हैं। viral video में salim khan अपने बेटे सलमान खान के करियर के बारे में छोटे बेटे अरबाज खान के साथ बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। video में अपने बेटे की सफलता के बारे में बात करते हुए वो कहते हैं, जब मैंने उनकी पहली फिल्म देखी तो मुझे ये लगा कि उसके अंदर स्टार बनने की क्वालिटीज सौ प्रतिशत है, मगर ये भी साथ-साथ था कि मैं उसकी नेचर को भी जानता था कि वो किसी भी चीज़ को कभी गंभीरता से नहीं लेते, उनके पास पूरी क्षमता है। तो मुझे लगा ये सौ प्रतिशत बन जाएगा स्टार और अगर उसको नुकसान कोई पहुंचा सकता है तो वो खुद ही है। सलमान खान के एक फैन पेज पर शेयर किया गया video अरबाज खान के शो का एक एपिसोड का छोटा सा हिस्सा है, जिसमें वो अपने पिता salim khan के साथ बातचीत कर रहे हैं। उसके अलावा video सलमान खान के स्क्रिप्ट के पसंद के बारे में बात करते हुए उनके पिता ने कहा, अभी भी उसका जो भी करियर बाकी है उसे गंभीरता से लेना चाहिए। एक एक्टर होने के नाते उनमें सुधार आया है, उसके अंदर कॉन्फिडेंस भी है और इम्प्रूवमेंट भी। सुल्तान के अंदर बहुत अच्छा रोल था, बजरंगी भाईजान के अंदर बहुत अलग था। जरूरी है कि वो अच्छी स्क्रिप्ट करे, सुनकर अच्छी स्क्रिप्ट करे कि हाँ उसके अंदर है स्क्रिप्ट कुछ दिखाने को। बातचीत के दौरान जब अरबाज खान ने salim khan से पूछा कि क्या उन्हें सलमान की उपलब्धियों पर गर्व है, तो वो कहते हैं, हर आदमी से किसी से भी पूछोगे तो वही कहेगा कि जब उसका बेटा उससे आगे निकलता है तो देखकर खुशी ही होती है। बता दें, बीते दिनों सलमान खान की मल्टी स्टारर किसी का भाई किसी की जान रिलीज हुई है, जिसे फैंस ने ईद के मौके पर ढेर सारा प्यार दिया है। वहीं इस फिल्म के गाने भी फैंस ने काफी पसंद किए हैं।